Hello students, gyan Ganga study centre Katia में आप सभी का स्वागत है। आज यह चैनल आपके लिए हिंदी के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को लेकर आया है। जैसे कि आप जानते हैं कि हिंदी की बुक digant bhag 2 में आपको तेरह पाठ गद्य के और तेरह पाठ काव्य के पढ़ने हैं। इन सभी पाठ के ऑब्जेक्टिव को आपको उत्तर सहित इस चैनल पर उपलब्ध रहेगा। तो आइए हम शुरू करते हैं गद्य पाठ और उनके लेखकों का नाम। पहला है बातचीत, जिनके लेखक है बालकृष्ण भट्ट। दूसरा है उसने कहा था, लेखक है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तीसरा है संपूर्ण क्रांति, लेखक है जयप्रकाश नारायण। चौथा है अर्धनारीश्वरी, लेखक है रामधारी सिंह दिनकर। पांचवा है रोज, लेखक है सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय। छठवां है एक लेख और एक पत्र, लेखक है भगत सिंह। सात है ओ सादा नीरा, लेखक है जगदीश चंद्र माथुर। आठवां है सिपाही की माँ, लेखक है मोहन राकेश। नौ है प्रगति और समाज, लेखक है रामवर सिंह। दस है जूठन, इनके लेखक है ओम प्रकाश वाल्मीकि। ग्यारह पाठ है हंसते हुए मेरा अकेलापन, लेखक है मलयज। बारह है तीरथ, लेखक है उदय प्रकाश। और तेरह है शिक्षा, लेखक है जे कृष्णमूर्ति। इसी प्रकार काव्यखंड में देखे पाठ का नाम और लेखक का नाम, तो पहला है करबक, लेखक है मलिक मोहम्मद जायसी। दूसरा है पद, लेखक है सूरदास। तीसरा है पद, लेखक तुलसीदास। चौथा है छप्य, उसके लेखक है नाभादास। पांचवा है कवित्र, लेखक है भूसर। छठवां है तुमुल कोलाहल कलह में, लेखक है जयशंकर प्रसाद। सातवां है पुत्र वियोग, लेखक है सुभद्रा कुमारी चौहान। आठ है उषा, लेखक है शमशेर बहादुर सिंह। नौ है जन जन का चेहरा एक, लेखक गजानन माधव मुक्तिबोध। दस है अधिनायक, लेखक रघुवीर सहाय। ग्यारह है नन्हे प्यारे नन्हे बेटे को, लेखक विनोद कुमार शुक्ल। और बारह है हारजीत, लेखक है अशोक वाजपेयी। और तेरह है गांव का घर, लेखक है ज्ञानेंद्र पति। जैसे कि आप जानते हैं कि आपके प्रश्न में, हिंदी के प्रश्न पत्र में आपके पाठ और लेखक के नाम पूछे जाएंगे, जो ऑब्जेक्टिव में भी रहेंगे। उसी प्रकार मैं प्रत्येक पाठ के आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को संकलित किया हूं, जो आपके सामने उत्तर सहित प्रस्तुत है। पहला पाठ है बातचीत। पहला क्वेश्चन है, बातचीत किस विद्या की रचना है? उत्तर होगा डी, निबंध है। बातचीत साहित्य की कौन सी विद्या है? उत्तर होगा डी, ललित निबंध। तीसरा है, बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार है। उत्तर होगा डी, बालकृष्ण भट्ट। चौथा है, बालकृष्ण की रचना है। उत्तर होगा बी, बातचीत। अगला है, बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है? उत्तर होगा डी, ललित निबंध। अगला, बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ था? उत्तर होगा ए, तेईस जून 1844। बालकृष्ण भट्ट की मृत्यु कब हुई थी? उत्तर होगा सी, 20 जुलाई 1914। बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कौन सा है? उत्तर होगा बी, इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश। अगला है, बालकृष्ण भट्ट के माता पिता का नाम क्या है? उत्तर होगा बी, पार्वती देवी बेनी प्रसाद भट्ट। बालकृष्ण भट्ट के पिता का नाम क्या था? उत्तर होगा बी, बेनी प्रसाद भट्ट। बालकृष्ण भट्ट के पिता क्या थे? उत्तर होगा ए, व्यापारी। बालकृष्ण भट्ट के मन में अध्ययन की रुचि और लालसा किसने जगाई? उत्तर होगा डी, माता पार्वती देवी। अगला है, बालकृष्ण भट्ट प्रारंभ में कौन सी शिक्षा का अध्ययन किए? उत्तर होगा बी, संस्कृत। बालकृष्ण भट्ट प्रयाग के मिशन स्कूल से एंट्रेंस की परीक्षा कब दिए? उत्तर होगा बी, अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। प्रयाग के मिशन स्कूल में बालकृष्ण भट्ट कब से कब तक अध्यापन किए? उत्तर होगा ए, अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। बालकृष्ण भट्ट कब प्रयाग की कायस्थ पाठशाला इंटर कॉलेज में अध्यापक नियुक्त हुए? उत्तर होगा सी, अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। अगला है, बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का एडिसन और स्टील किसने कहा? उत्तर होगा ए, आचार्य राम रामचंद्र शुक्ल। अगला है, बालकृष्ण भट्ट जी को किसने अंग्रेजी साहित्य के एडिसन और स्टील की श्रेणी में रखा है? उत्तर होगा सी, राम आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अगला है, बालकृष्ण भट्ट ने किस मासिक पत्रिका का संपादन किया था? उत्तर होगा बी, हिंदी प्रदीप नामक। अगला है, किसकी प्रेरणा से बालकृष्ण भट्ट हिंदी वर्धनी सभा प्रयाग की ओर से अठारह सौ सत्तर ईस्वी में हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्रिका निकालना प्रारंभ किया? उत्तर होगा ए, भारतेंदु हरिश्चंद्र के। बालकृष्ण भट्ट ने किस पत्रिका का संपादन किया था? उत्तर बी, प्रदीप नामक। बालकृष्ण भट्ट ने हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्रिका निकालना कब प्रारंभ किया? उत्तर होगा ए, अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में। डैश ईस्वी में वेदों की युक्तिपूर्ण समीक्षा किए। उत्तर होगा बी, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। संयोगिता स्वयंवर किसकी रचना है? उत्तर होगा सी, श्रीनिवास दास की। नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास के लेखक कौन है? उत्तर होगा सी, बालकृष्ण भट्ट। सौ अनजान एक सुजान नामक उपन्यास के लेखक कौन है? उत्तर होगा बी, बालकृष्ण भट्ट। अगला है, कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट द्वारा रचित है? उत्तर होगा सी, सौ अजान एक सुजान। दमयंती स्वयंवर किस लेखक की रचना है? उत्तर होगा सी, बालकृष्ण भट्ट की। इनमें कौन सी कृति बालकृष्ण भट्ट द्वारा लिखी हुई है? उत्तर होगा बी, रेल का विकट खेल। अगला है, बाल विवाह नामक नाटक के लेखक कौन है? उत्तर होगा ए, बालकृष्ण भट्ट। इनमें कौन सी कृति बालकृष्ण भट्ट की लिखी हुई नहीं है? उत्तर होगा डी, प्रभावती। इनमें कौन सी कृति बालकृष्ण भट्ट की लिखी हुई नहीं है? उत्तर होगा डी, परीक्षा गुरु। कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट ने नहीं लिखा था? उत्तर होगा बी, आजात शत्रु। कौन सी रचना बालकृष्ण भट्ट द्वारा रचित नहीं है? उत्तर होगा सी, मेघदूतम। कौन सी रचना बालकृष्ण भट्ट की नहीं है? उत्तर होगा बी, बिगपथा। बालकृष्ण भट्ट के प्रहसन का नाम बताए। उत्तर होगा डी, उपरोक्त सभी, यानी जैसा काम वैसा परिमाण, नई रोशनी का विष, आचार विडंबन। अगला है, बालकृष्ण भट्ट के प्रश्न का नाम बताए। उत्तर होगा डी, इनमें सभी, आचार विडंबन, जैसा काम वैसा परिमाण, नई रोशनी का विष। अगला है, भात ईश्वर ने मनुष्य की दी है, उनमें डैश भी एक है। उत्तर होगा सी, स्पर्श शक्ति। अगला देखते हैं, बालकृष्ण भट्ट ने मोटा मोटी कुल कितने निबंध लिखे थे? उत्तर होगा ए, एक हजार। बालकृष्ण भट्ट कितने निबंध लिखे थे? डी, उत्तर होगा एक हजार। बालकृष्ण भट्ट के सबसे महत्वपूर्ण निबंध कितने हैं? उत्तर होगा ए, सौ से ऊपर।
भट्ट निबंधन माला के लेखक कौन है? उत्तर होगा ए, बालकृष्ण भट्ट। बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार एवं निबंधकार है? उत्तर होगा डी, आधुनिक काल। बालकृष्ण भट्ट की काव्य की रचना काल है? उत्तर होगा डी, आधुनिक काल। बालकृष्ण भट्ट किस युग के साहित्यकार है? उत्तर होगा बी, भारतेंदु युग के। बालकृष्ण भट्ट किस युग के निबंधकार है? उत्तर होगा बी, भारतेंदु युग के। बालकृष्ण भट्ट कौन से युग के प्रमुख साहित्यकारों में से एक है? उत्तर होगा ए, भारतेंदु युग के। बालकृष्ण भट्ट क्या थे? डी, उत्तर होगा इनमें सभी, पत्रकार, निबंधकार, आलोचनाकार। बालकृष्ण भट्ट क्या नहीं थे? उत्तर होगा सी, महाकाव्यकार। बालकृष्ण भट्ट के समय के कौन कौन से साथी साहित्यकार थे? उत्तर होगा डी, उपरोक्त सभी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, राधाचरण गोस्वामी, प्रताप नारायण मिश्र, प्रेमघन। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निबंधकार के रूप में बालकृष्ण भट्ट की तुलना किससे की है? उत्तर होगा ए, एडिसन और स्टील से। बालकृष्ण भट्ट बातचीत के माध्यम से क्या बताना चाहते थे? उत्तर सी, बातचीत की शैली। मनुष्य की बातचीत का उत्तम तरीका क्या है? उत्तर होगा डी, अवाक होकर अपने से बातचीत करना। किसने कहा है गद्य लिखना भाषा को सार्वजनिक करते जाना है? उत्तर होगा सी, रघुवीर सहाय। संवाद में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? उत्तर होगा सी, आत्मीयता। अनेक प्रकार की शक्तियां जो वरदान की भांति ईश्वर ने मनुष्य को दी है, उनमें से डैडस भी एक है। उत्तर होगा सी, वाक्य शक्ति। खाली जगहों को भरे अनेक प्रकार की शक्तियां जो वरदान की अति भांति ईश्वर ने मनुष्य को दी है, उनमें डैडस भी एक है। सी होगा वाक शक्ति। किसने किसके न होने से सृष्टि गूंगी प्रतीत होती है? उत्तर होगा बी, वाक्य शक्ति। वाक्य शक्ति के अनेक फायदों में कौन से दो है? उत्तर होगा डी, स्पीच, वक्तृत्व और बातचीत। वाक शक्ति नहीं रहता तो मनुष्य क्या नहीं कर पाता? उत्तर होगा डी, पढ़ नहीं सकता। बातचीत से मन किस प्रकार हो जाता है? उत्तर होगा सी, हल्का और स्वच्छ। रॉबिन्सन क्रूसो को जब तक मनुष्य का मुख देखने को नहीं मिला? सी, सोलह वर्ष तक। रॉबिन्सन क्रूसो ने सोलह वर्ष के उपरांत किसके मुख से एक बात सुनी? उत्तर होगा ये फ्राइडे के। मनुष्य का गुण दोष कब प्रकट होता है? उत्तर होगा बी, जब बोलता है। बेन जॉनसन ने क्या कहा था? उत्तर होगा ये, बोलने से ही मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है।
अगला है, बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, यह किसने कहा था? उत्तर होगा बी, बेन जॉनसन ने। एडिसन का मत क्या है? उत्तर होगा बी, असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में हो सकती है। असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में ही हो सकती है, यह किसका मत है? उत्तर होगा ए, एडिसन की। एडिसन के अनुसार असल बात कितने लोगों के बीच हो सकती है? उत्तर होगा ए, दो। राम रमवल का क्या अर्थ है? उत्तर होगा सी, चार लोगों के बीच बातचीत। चूरे खाने शब्द का क्या अर्थ है? उत्तर होगा सी, अफीम खाने वाले लोगों की मंडली के लिए सुरक्षित स्थान। आर्ट ऑफ कन्वेंशन कहाँ के लोगों में सर्वाधिक प्रचलित है? उत्तर होगा बी, यूरोप के। चमकिस्तान शब्द का अर्थ क्या है? उत्तर होगा ए, हरे भरे बागों का इलाका। अशिक्षित लोग बातचीत को क्या कहते हैं? उत्तर होगा डी, बकतही। बातचीत का उत्तम तरीका क्या है? उत्तर होगा ए, आत्मवार्तालाप। बातचीत के माध्यम से बालकृष्ण भट्ट क्या बताना चाहते हैं? उत्तर होगा बी, बातचीत की शैली। नाटक के प्रारंभ में होने वाले मंगल पाठ को क्या कहा जाता है? उत्तर होगा बी, नांदी पाठ। शक्ति शब्द कौन सी लिंग है? उत्तर होगा ए, स्त्रीलिंग। शेक्सपियर शब्द संज्ञा के किस वेद के अंतर्गत आता है? उत्तर होगा सी, व्यक्तिवाचक संज्ञा। अगला पाठ उसने कहा था। अगले वीडियो में आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे। यदि अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आपके भौतिकी, रसायन, अंग्रेजी, हिंदी के सभी बिहार बोर्ड के जो जारी किया गया है उसके सभी प्रश्नों के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर उपलब्ध है। तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।